नमस्कार, जय हिंद साथियों। आज हम लोग geography के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक sindhu nadi tantra को समझेंगे। आइए बात करते हैं sindhu nadi tantra क्या है। तो इससे बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न एग्जाम के लिए बनते हैं। आपकी ssc एग्जाम, रेलवे एग्जाम और यूपी ट्रिपल एस सी के कोई भी एग्जाम्स होते हैं जहां, और साथ ही साथ पीसीएस में, तो इन एग्जाम्स के लिए बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को हम डिस्कस करेंगे। तो आइए बात करते हैं sindhu nadi tantra को। देखिए दोस्तों, sindhu nadi tantra क्या है, इसको बहुत डिटेल में समझेंगे और साथ ही साथ यहाँ से जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उन सभी प्रश्नों को हल करेंगे। तो देखिए, ये आपका तिब्बत एरिया है और तिब्बत एरिया जो आपका है, तिब्बत के मानसरोवर झील से एक नदी का उद्गम होता है, जिस नदी को क्या बोलते हैं, sindhu. तिब्बत में आपने सुना होगा कैलाश एक पर्वत पड़ता है। कैलाश पर्वत के पास आपका एक जगह है जिस जगह को बोलते हैं मानसरोवर। क्या बोलते हैं? मानसरोवर। इस मानसरोवर झील से एक ग्लेशियर पास में पड़ता है और उस ग्लेशियर का नाम क्या है दोस्तों, तो उस, उस ग्लेशियर को बोलते हैं सानोखयाब, सानोखयाब बाब। और साथ ही साथ इसका एक और नाम है बूखरचू हिमानी, बूखरचू हिमानी। ये क्या है? एक प्रकार का ग्लेशियर है। क्या है? ग्लेशियर। तो इस ग्लेशियर से एक नदी का उद्गम होता है, जो नदी इस तरह से, और ये आपका अरब सागर है और अरब सागर में आकर एक नदी डेल्टा बनाती है, जो कौन सी नदी है? सिंधु नदी। और आप जानते हैं ये जो इस समय सिंधु नदी डेल्टा बनाती है अरब सागर में, और ये किस देश में पड़ता है अरब सागर, तो ये पाकिस्तान का एरिया है, पाकिस्तान का एरिया है, पाक का एरिया है। और अरब सागर में कौन सी नदी डेल्टा बनाती है, तो आपकी सिंधु नदी डेल्टा बनाती है। अब आइए समझते हैं, जब सिंधु नदी का उद्गम कैलाश पर्वत के मानसरोवर से बूखरचू हिमानी से होता है, तो ये भारत में जो जम्मू कश्मीर या लद्दाख का एरिया है, लद्दाख में लेह, लेह से प्रवेश करती है और लेह पर एक स्थान है जिसको बोलते हैं दम चौक। आपसे प्रश्न पूछा जाता है सिंधु नदी भारत में किस जगह से प्रवेश करती है, उस जगह का क्या नाम है दोस्तों, तो दम चौक नाम है। और यहाँ से सिंधु नदी भारत में एंटर करती है और लेह, लद्दाख के लेह से होती हुई अब ये नदी एक जो, अ, नंगा पर्वत आपका पड़ता है, नंगा पर्वत के उत्तर में बुंजी नामक जो स्थान है वहां पर एक गार्ज का निर्माण करती है। प्रश्न पूछा जाता है सिंधु नदी भारत में किस स्थान पर गार्ज का निर्माण करती है, तो बुंजी नामक स्थान है जो पाकिस्तान मतलब इंडिया के करीब है, और नंगा पर्वत, नंगा पर्वत के उत्तर में बुंजी नामक स्थान पर क्या बनाती है, गार्ज बनाती है। और भारत से ये नदी पाकिस्तान में एंटर करती है, उस स्थान को बोलते हैं चिल्लास। आपसे प्रश्न पूछा जाता है सिंधु नदी भारत से पाकिस्तान में किस स्थान पर प्रवेश करती है, उस स्थान का क्या नाम है? तो उस स्थान का नाम है क्या? दमचौक उसका नाम है, आपको बड़े अच्छे से याद रखना है। फिर ये अरब सागर होते हुए और अरब पाकिस्तान के अरब सागर में एक क्या बनाती है? तो ये डेल्टा बनाती है, ये बात। अब आपको पता होना चाहिए दोस्तों कि इसकी कुछ सहायक नदियां हैं जो भारत से इस सिंधु नदी में मिलती हैं। सबसे पहली जो नदी है आपकी झेलम नदी, और ये झेलम नदी आपके, झेलम नदी कहाँ से इसका उद्गम होता है? तो झेलम नदी किसकी सहायक नदी है? तो ये आपकी सिंधु की सहायक नदी है। और ये बेरीनाग झील से, बेरीनाग झील के निकट एक और झील है शेषनाग, शेषनाग झील से भारत आ, मतलब ये नदी का उद्गम होता है झेलम नदी का। और बुलर झील, जो बुलर झील है भारत की मीठे पानी की सबसे बड़ी झील है बुलर झील, उससे होते हुए ये नदी झेलम नदी भारत और पाकिस्तान के बीच में क्या बनाती है, अंतर्राष्ट्रीय बॉर्डर शेयर करती है। और इसके बाद ये नदी आगे बढ़कर पाकिस्तान में झंग के निकट झेलम नदी किस स्थान पर चिनाव से मिलती है? तो एक नदी और उद्गमित होती है चिनाव, और चिनाव से आकर आपकी कौन सी नदी, झेलम नदी आकर मिल जाती है। उस स्थान को क्या बोलते हैं? तो झंग बोलते हैं। क्या बोलते हैं? झंग उस स्थान को कहा जाता है। प्रश्न एग्जाम में पूछा जाता है झेलम नदी चिनाव में। तो दूसरी सहायक नदी सिंधु की कौन सी है? चिनाव नदी। पांच पांच नदियां भारत भारत से निकलती हैं और किससे मिलती हैं? बाईं ओर से आपकी मिलती हैं, तो ये मिलती हैं सिंधु नदी से। तो अब देखिए ये आपका चिनाव है, और चिनाव नदी का उद्गम कहाँ से होता है? तो ये आपका चिनाव नदी का उद्गम जो होता है बड़ा लाचे दर्रे से होता है। किससे होता है? बड़ा लाचा दर्रा। बड़ा लाचा दर्रे से इसका उद्गम होता है। और बड़ा लाचा दर्रा कहाँ पड़ता है? तो आपको याद रखना है हिमाचल प्रदेश में। तो चिनाव का भी उद्गम कहाँ से होता है? आपके हिमाचल प्रदेश से होता है। और ये नदी सिंधु की सबसे बड़ी सहायक नदी है, ये याद रखना है। ये भी प्रश्न कई बार एग्जाम में पूछा गया। इसके बाद एक और नदी है जो हिमाचल प्रदेश से निकलती है, उस नदी को क्या बोलते हैं? ये निकलती है आपकी रावी नदी, और रावी नदी का उद्गम होता है रोहतांग दर्रे से। याद रखना है दोस्तों, रोहतांग दर्रे से किस नदी का उद्गम होता है? तो रोहतांग दर्रे से जिस नदी का उद्गम होता है उसको बोलते हैं रावी नदी। और ये रावी नदी बाद में ये पाक ये किससे मिल जाती है? तो चिनाव से मिल जाती है। तो इस तरह से तीन नदियां झेलम, चिनाव, रावी, और चौथी जो नदी है एक नदी जिसको बोलते हैं ब्यास नदी, और ये ब्यास नदी ब्यास कुंड से निकलती है। कहाँ से निकलती है? व्यास कुंड से निकलती है। और व्यास कुंड जगह कहाँ पर है? तो आपको याद रखना है ये भी हिमाचल प्रदेश में है। तो तीन नदियां सिंधु की जो तीन सहायक नदियां हैं वो हिमाचल प्रदेश प्रदेश से उद्गमित होती हैं। कौन कौन सी तीन? आपका चिनाव, रावी और ब्यास, ये तीन नदियां किससे मिलती हैं? तो ये मिलती हैं आपकी सिंधु से। आपको ये जो ब्यास नदी है ये एक जगह है इंडिया में, पंजाब में, हरके नामक स्थान, याद रखना, हरके नामक स्थान पर ये नदी, यहाँ से एक और नहर निकलती है जिसको बोलते हैं इंदिरा गांधी नहर। भारत की सबसे बड़ी नदी इंदिरा गांधी नहर, इंदिरा गांधी नहर किस स्थान से निकलती है प्रश्न पूछा जाता है, तो हरके नामक जगह से। तो हरके बांध यहाँ पर है, हरके बांध पर एक नहर निकाली गई जिसको क्या बोलते हैं दोस्तों, तो ये इंदिरा गांधी नहर कहा जाता है इसको। ये आपकी कौन सी, ये तीसरी चिनाब की सहायक नदी है। साथ ही साथ पूर्व, देखिए सिंधु एक ऐसी नदी है तो पूर्ववर्ती नदी है जो पश्चिम की ओर बहती है, तो पश्चिम पाकिस्तान की ओर बहती है। साथ ही साथ एक और खास नदी की बात करते हैं, सतलज नदी का उद्गम होता है मानसरोवर झील से। मानसरोवर झील जो आपका मानसरोवर है उसी के पास में एक राकसताल झील है। कौन सी झील? राकसताल झील। दोस्तों याद रखना, राकसताल झील कहाँ पर है? तो ये आपके तिब्बत में है, और यहाँ से एक नदी उद्गमित होती है जिसको बोलते हैं सतलज नदी। सतलज नदी, थोड़ा यहाँ पर जगह कम होने की वजह से थोड़ा दिक्कत है। आपसे प्रश्न पूछा जाता है सतलज नदी कहाँ से उद्गमित होती है, तो तिब्बत से होती है, और किस झील से होती है, तो राकसताल झील से। किस झील से होती है? राकसताल झील से इसका उद्गम होता है। और ये आपके भारत में प्रवेश करती है किस दर्रे से? ये प्रश्न कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि सतलज नदी भारत में किस स्थान, किस दर्रे से प्रवेश करती है, तो इस, इस दर्रे का क्या नाम है दोस्तों, तो शिपकिला दर्रा। याद रखना, शिपकिला दर्रे से किसका उद्गम होता है, तो आपकी सतलज नदी भारत में, मतलब भारत में ही प्रवेश करती है शिपकिला दर्रे से, ये याद रखना। जबकि इसका उद्गम कहाँ से होता है, तो राकसताल झील से होता है, और ये तिब्बत मानसरोवर से ये भी निकलती है, तो तिब्बत एरिया से ही निकलती है। ये नदी आकर, इस नदी में आकर कौन सी नदी, आपकी ब्यास नदी, इस सतलज नदी की सहायक नदी है, तो ये किससे मिल जाती है, तो ये मिल जाती है आपके सतलज से मिल जाती है ब्यास। और आपसे एक प्रश्न बनता है, और ये दोनों नदियां आपकी पाकिस्तान में, पाकिस्तान में आपकी चिनाब, और ये पांचों नदियां कहाँ पर मिलती हैं, तो पाकिस्तान में एक जगह है जिसको बोलते हैं मीठन कोट। मीठन कोट में, मीठन कोट में इन पांचों नदियों का क्या हो जाता है, संगम हो जाता है। तो मीठन कोट में पांचों नदियां पंचनद बनाती हैं। क्या बनाती हैं? पंचनद। याद रखना, पंचनद यानी पांचों सिंधु की सहायक नदियां आखिर कहाँ मिलती हैं, किस स्थान पर पाकिस्तान में मिलती हैं, तो मीठन कोट में मिलती हैं, जहां पर ये पंचनद बनाती हैं। तो इस तरह से दोस्तों ये पांचों नदियां कहाँ से निकलती हैं और किस नदी से इसका ये मिलती हैं। तो अब सबसे बड़ी बात यहाँ पर देखिए, सिंधु, सिंधु की अगर विस्तार की बात करें तो ग्यारह दशमलव पैंसठ लाख वर्ग किलोमीटर में ये फैली हुई है।
वर्ग किलोमीटर में। और ये इस नदी का जो भारत में जो क्षेत्र है वो तीन सौ इकसठ लाख वर्ग किलोमीटर है, तीन सौ इकसठ लाख वर्ग किलोमीटर। जबकि पाकिस्तान में कितनी पूरा टोटल कितनी सिंधु नदी का पूरा विस्तार कितना है, तो इनकी सहायक नदियों का तो ग्यारह दशमलव पैंसठ लाख वर्ग किलोमीटर में इसका विस्तार है। सिंधु नदी की यदि लंबाई पूछी जाए तो अट्ठाईस सौ अस्सी किलोमीटर है। कितनी है? अट्ठाईस सौ अस्सी किलोमीटर। किसकी लंबाई? सिंधु की लंबाई। तो सिंधु की लंबाई टोटल कितनी है? सिंधु की टोटल लंबाई आपकी अट्ठाईस सौ अस्सी किलोमीटर है। ये बात सबसे महत्वपूर्ण है। और खास बात यह है कि ये बाईं ओर से मिलने वाली कौन-कौन सी पांच नदियां जो इससे मिलती हैं, तो आपकी झेलम, चिनाव, रावी, व्यास और सतलज, ये पांच नदियां हैं जो पंचनद बनाती हैं और जो पाकिस्तान के मीठन कोट में मिल जाती हैं। और बाद में ये पानी अपना कहाँ डेल्टा बनाती हैं, तो ये अरब सागर में अपना डेल्टा बनाती हैं। एक प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण पूछा जाता है कि झेलम की सहायक नदियां और कौन सी हैं, तो झेलम की एक सहायक नदी है जिसको बोलते हैं किशन गंगा। किशन गंगा, किशन गंगा किसकी सहायक नदी है? तो झेलम की सहायक नदी है। और किशन गंगा को यहाँ पर प्रश्न एग्जाम में पूछा जाता है, किशन गंगा को पाकिस्तान में किस और नाम से जाना जाता है? तो नीलम नाम से जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? नीलम नाम से जाना जाता है। ये प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट है। झेलम का एक और नाम है जिसे हम बोलते हैं वितस्ता नदी, ये आपने पढ़ा होगा। आइए अब हम थोड़ा डिटेल में इनके जितने भी प्रश्न हैं महत्वपूर्ण उन सभी प्रश्नों को समझते हैं जो सिंधु सिंधु नदी से बनते हैं। तो हम लोगों ने थोड़ा मैप के माध्यम से ये समझा। अब हम लोग इनके जितने सारे प्रश्न हैं उन सभी प्रश्नों को अच्छे से समझते हैं। प्रश्न हमारा दिया है, देखिए सिंधु नदी का, सिंधु नदी की कुल टोटल लंबाई कितनी है? तो अट्ठाईस सौ अस्सी किलोमीटर है, ठीक ये बात। और सिंधु नदी का जो उद्गम होता है वो कहाँ से होता है? तो मानसरोवर तिब्बत से एक पर्वत है जिसे बोलते हैं चेमायुंगडुंग पर्वत, या यहीं पर बूखरचू हिमानी। याद रखना बूखरचू हिमानी क्या है, एक जगह है बूखरचू हिमानी, ये जगह है। और यहीं से, या इसी को बोलते हैं सानो खयायाब पर्वत, जिससे, जिस हिमानी पर्वत से इसका क्या होता है, उद्गम। तो आपको याद रखना है कि सिंधु नदी का उद्गम कहाँ से होता है, तो मानसरोवर झील तिब्बत से, और साथ ही साथ चेमायुंगडुंग पर्वत या इसी को बोलते हैं सानो खयायाब या बूखरचू हिमानी से इसका उद्गम, इस हिम ग्लेशियर से इसका उद्गम होता है। ये लिखा भी है बूखरचू हिमानी। और ये नदी पहले उत्तर से पश्चिम दिशा में प्रवाहित होती है, फिर ये हिमालय पर्वत को काटकर, यानी हिमालय पर्वत को ये किस जगह पर काटती है, तो दमचौक नामक स्थान पर ये भारत में प्रवेश करती है।
और भारत में प्रवेश करने के बाद ये केवल आपका एक एरिया आपको याद रखना है, भारत के ये किस जिले से बहती है, तो लद्दाख के लेह से बहती है, ये प्रश्न याद रखना। सिंधु नदी भारत में किस जिले से होकर बहती है, तो आपके लद्दाख से होकर बहती है, ये याद रखना है आपको। साथ ही साथ पूर्ववर्ती नदी है, ये याद रखना, ये कैसी नदी है, पूर्ववर्ती नदी है। पूर्ववर्ती नदियों में आपको याद रखना है कौन सी तीन नदियां पूर्ववर्ती हैं, तो सिंधु सिंधु और ब्रह्मपुत्र नदी और साथ सतलज नदी, ये तीन नदियां कैसी हैं, ये पूर्ववर्ती नदी कही जाती हैं। ये तिब्बत में इनका उद्गम होता है तीनों नदियों का, ये याद रखना है। साथ ही प्रश्न है आपका, ये नंगा पर्वत के उत्तर में बुंजी नामक स्थान पर क्या बनाती हैं, तो एक गार्ज बनाती है। क्या बनाती हैं, गार्ज बनाती है। कौन सी नदी, तो सिंधु नदी किस जगह पर अपना गार्ज बनाती है, तो बुंजी नामक स्थान पर, जो किसके निकट है, तो ये नंगा पर्वत के निकट है। सिंधु नदी पाकिस्तान में किस स्थान पर प्रवेश करती है, कई बार एग्जाम में प्रश्न बना है, चिल्लास नामक स्थान पर ये भारत से पाकिस्तान में प्रवेश करती है। और सबसे खास बात, भारत और पाकिस्तान के मध्य 1960 में एक समझौता हुआ था जिसे कहा गया सिंधु जल समझौता। याद रखना है, सिंधु जल समझौता कब हुआ, तो याद रखना है 1960 में। ये जवाहरलाल नेहरू, जे एल नेहरू और साथ ही जो वहाँ के राष्ट्रपति थे आपके पाकिस्तान के अयूब खां, इन दो लोगों के मध्य में हुआ था। अयूब खां और जे एल नेहरू के मध्य एक समझौता हुआ था 1960 में, जिसे कहा गया सिंधु जल समझौता। तो इसमें यह हुआ था कि पांच नदियां भारत की, जो पंचनद है, तो सिंधु और दूसरी नदी का नाम झेलम, चिनाब, इन तीन नदियों का जो जल है पाकिस्तान 80 परसेंट प्रयोग करेगा और भारत इन तीन नदियों का कितने परसेंट, 20 परसेंट प्रयोग करेगा। तो भारत को 20 परसेंट इन तीन नदियों का पानी प्रयोग करना है और 80 परसेंट किसको देना है, तो ये आपको देना है पाकिस्तान को। जबकि बाद की बची हुई आपकी रावी और ब्यास, सतलज, इन तीन नदियों का जो जल है इसमें 80 परसेंट भारत इसका प्रयोग करेगा जल का, और पाकिस्तान कितना करेगा, तो 20 परसेंट। ये था आपका सिंधु जल समझौता, जिसमें आपकी जो नदियां हैं उन सभी के पानी के वितरण को लेकर बात कही गई थी। आइए बात कर लेते हैं नेक्स्ट प्रश्न की। और नेक्स्ट प्रश्न आपका ये दिया है, सिंधु नदी के बाईं ओर से मिलने वाली जो नदियां हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं, सतलज, ब्यास, रावी, चिनाब, झेलम। ये पांच वो नदियां हैं जो सिंधु की बाईं ओर से मिलती हैं। सिंधु की पांचों नदियां कहाँ मिलती हैं, तो मीठन कोट पाक में। कहाँ पर मिलती हैं, मीठन कोट पाक में मिलती हैं। और क्या बनाती हैं, तो पंचनद बनाती हैं, ये याद रखना। तो पंचनद कहाँ बनाती हैं, पाकिस्तान में। और पांचों नदियों का जल किससे मिल जाता है, सिंधु से मिल जाता है। अब यदि बात करें, देखो दोस्तों, दाईं ओर से मिलने वाली कौन कौन सी नदियां सिंधु से मिलती हैं, तो यदि हम इस डायग्राम की ओर थोड़ा सा देखें तो थोड़ी एक दो नदियों की बात हम लोग करेंगे।
हाँ ये यहाँ पर। अब देखिए यहाँ पर एक नदी मिलती है इंडिया में बाएं दाईं ओर से, जिसको बोलते हैं क्या, सियोक, सियोक नदी मिलती है। आपसे प्रश्न बनता है दाईं ओर से भारत में मिलने वाली कौन सी नदी है? सियोक नदी है, जो कहाँ से निकलती है? रियो पर्वत से। किससे निकलती है? रियो पर्वत से निकलती है। और यही इसकी एक सहायक नदी है जिसको बोलते हैं क्या, नुब्रा नदी। आपसे एग्जाम में कई बार प्रश्न पूछा जाता है नुब्रा किसकी सहायक नदी है, तो नुब्रा सियोक की सहायक नदी है। अब यदि इधर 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 बात करते हैं तो एक नदी आकर पाकिस्तान से गिल आ, मतलब पाकिस्तान से इंडिया में एक नदी मिलती है जिसको बोलते हैं गिलगित। क्या बोलते हैं? गिलगित। गिलगित नदी मिलती है किस ओर से? तो आपकी दाईं ओर से मिलती है। और साथ ही साथ एक नदी का नाम है काबुल और दूसरी आपकी कुर्रम। काबुल, कुर्रम और और आपकी स्वात नदियां। ये नदी नदी कहाँ से? तो दाईं ओर से पाकिस्तान से किसमें मिलती है? सिंधु में मिलती है, ये याद रखना है। काबुल, कुर्रम, स्वात। और स्वात की सहायक नदी है झोब, झोब नदी इसकी सहायक नदी है, झोब याद रखना है। कुंभर, कुम्मर, ये नदी एक आपकी स्वात नदी से मिलती है। तो काबुल, कुर्रम, स्वात ये सहायक नदियां किसकी है? तो सिंधु की सहायक नदियां जो पाकिस्तान से और साथ ही गिलगित नदी है पाकिस्तान से आकर किसमें मिलती है? सिंधु में मिलती है। तो इस बात को हम लोग समझ रहे थे। अब हम लोग समझते हैं सिंधु की प्रमुख सहायक नदियां कौन कौन सी हैं, क्योंकि एग्जाम में यहाँ से प्रश्न कई सारे बनते हैं। अब आपसे प्रश्न देखिए झेलम नदी के विषय में, झेलम नदी की लंबाई कितनी है? तो 720 किलोमीटर है, ये याद रखना है। साथ ही साथ झेलम नदी का उद्गम पीर पंजाल पर्वत से होता है और यहाँ पर जो नदी आपकी झील है बेरीनाग झील के निकट एक शेषनाग झील, यहाँ से इस नदी का क्या होता है? उद्गम। झेलम का एक और नाम है क्या? वितस्ता। वितस्ता किसकी, वितस्ता किसका नाम है? तो वितस्ता नदी कहा जाता है। प्राचीन समय में झेलम को कहा जाता था वितस्ता, ये याद रखना है। श्रीनगर के निकट बुलर झील में मिलती है। भारत की मीठे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? आपको याद रखना है, भारत की मीठे पानी की सबसे बड़ी झील, मीठे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो बुलर झील है। और बुलर झील से कौन सी नदी आकर मिलती है? तो झेलम नदी आकर मिलती है, ये याद रखना है। और ये कहाँ पर नदी है? तो ये आपकी श्रीनगर में।
अब सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न पूछा जाता है, झेलम नदी भारत और पाकिस्तान के मध्य में अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है, वो कहाँ से लेकर कहाँ तक अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है आपकी झेलम नदी? तो मुजफ्फराबाद से मंगला तक, याद रखना मुजफ्फराबाद से मंगला तक ये नदी क्या बनाती है? अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है झेलम नदी। अब आपकी कश्मीर घाटी में अनंतनाग से बारामूला तक झेलम नदी कैसी है? नौकागम। आपको ये भी प्रश्न पूछा जाता है झेलम नदी किस स्थान पर नौकागम है, तो आपको याद रखना है अनंतनाग से बारामूला तक झेलम नदी कैसी है? ये नौकागम नदी कही जाती है। झेलम नदी पाकिस्तान में झंग के निकट किससे मिल जाती है? चिनाव से मिल जाती है। यानी कहने का मीन्स ये है चिनाव की सहायक नदी कौन सी है आपकी? झेलम। और झेलम नदी आकर आपके झेलम झेलम नदी आकर चिनाव से किस स्थान पर मिलती है? तो झंग नामक स्थान पर मिलती है, ये भी काफी याद रखना है। किशन गंगा किसकी सहायक नदी है? तो किशन गंगा किसकी सहायक नदी है? ये झेलम की सहायक नदी है। और किशन गंगा को पाकिस्तान में क्या कहा जाता है? तो नीलम कहा जाता है। क्या कहा जाता है? नीलम, नीलम नदी कहा जाता है। और यहाँ पर एक परियोजना इस नदी पर है, तुलबुल परियोजना। आपसे प्रश्न पूछा जाता है झेलम नदी पर कौन सी परियोजना स्थित है, तो आपको याद रखना है तुलबुल परियोजना आपकी किस नदी पर है? तो झेलम नदी पर। तो हम लोगों ने यहाँ से काफ़ी अच्छे प्रश्नों को समझा। इसका उद्गम शेषनाग झील से, वेरीनाग झील के निकट और बुलर झील में आकर ये मिलती है, ये भी याद रखना है। और मुजफ्फराबाद से मंगला तक ये क्या बनाती है? भारत और पाक के मध्य में सीमा साझा करती है। और अनंतनाग से बारामूला तक क्या है? ये एक नौकागम झील है, नौकागम एक नदी है कह सकते हैं। और झेलम नदी से आपकी चिनाव से मिलती है झंग नामक स्थान पर। और किशन गंगा किसकी सहायक नदी है? तो ये प्रश्न काफ़ी अच्छे थे। अब हम लोग बात कर लेते हैं रावी नदी। रावी किसकी सहायक नदी है? तो चिनाव की सहायक नदी है। इसका उद्गम कहाँ से होता है? रोहतांग दर्रे से। और रावी चिनाव की सहायक नदी है, ये याद रखना है। अब आइए बात कर लेते हैं चिनाव नदी के विषय में, क्योंकि यहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं। चिनाव नदी के विषय में क्या देखो खास बातें हैं, तो चिनाव नदी के विषय में खास बातें हैं। इसका उद्गम कहाँ से होता है? हिमाचल प्रदेश के बड़ा लाचा दर्रे से। कहाँ से होता है? बड़ा लाचा दर्रे से होता है। और आपको पता होना चाहिए चंद्र और भागा दो ये क्या है? धाराएं जो आकर मिलती हैं और जिन्हें संयुक्त रूप से क्या कहा जाता है? चिनाव कहा जाता है। इस पर सलाल बगलियार परियोजनाएं, सलाल और बगलियार परियोजनाएं किस नदी पर स्थित हैं? तो आपको याद रखना है ये आपकी दोनों परियोजनाएं आपके चिनाव नदी पर स्थित हैं। और यहीं पर एक और परियोजना है जिसे बोलते हैं दुलहस्ती। दुलहस्ती। तो तीन परियोजनाएं आपको मोस्टली याद रखनी है, चिनाव, चिनाव पर स्थित हैं दुलहस्ती परियोजना। तो तीन कौन कौन सी परियोजनाएं हैं जो चिनाव नदी पर स्थित हैं? तो आपको याद रखना है सलाल, सलाल परियोजना, बगलियार परियोजना, दुलहस्ती परियोजना। ये तीनों परियोजनाएं चिनाव नदी पर स्थित हैं। और चंद्रभागा क्या है? इनकी सहायक धाराएं हैं जो आकर मिलती हैं, जो चिनाव का निर्माण करती हैं। दोनों।
अगली नदी का नाम क्या है? सतलज नदी। और इसकी कुल टोटल लंबाई कितनी है? सतलज की 1500 किलोमीटर है। उद्गम इसका कहाँ से होता है? तो मानसरोवर झील से होता है, और कह सकते हैं राकसताल झील से इसका उद्गम होता है। मानसरोवर के निकट राकसताल झील से इसका क्या होता है? उद्गम होता है। किस नदी का उद्गम होता है? तो सतलज नदी का उद्गम होता है। भारत में हिमालय पर्वत को ये काट कर शिपकिला दर्रे से भारत में क्या करती है? प्रवेश करती है। ये प्रश्न कई बार एग्जाम में आया है। आपकी जो सतलज नदी है भारत में किस स्थान पर, मतलब किस दर्रे से प्रवेश करती है? तो शिपकिला दर्रे से प्रवेश करती है। इसी नदी पर एक बांध निर्मित है जिसे बोलते हैं भाखड़ा नांगल बांध। तो भाखड़ा नांगल बांध किस नदी पर स्थित है? सतलज नदी पर। और दो शहर महत्वपूर्ण इस नदी पर स्थित हैं, लुधियाना और फिरोजपुर। काफी बार प्रश्न पूछा गया, लुधियाना और फिरोजपुर किस नदी पर स्थित हैं? तो आपको याद रखना है ये आपके सतलज नदी पर स्थित हैं। साथ ही प्रश्न बनता है भारत की सबसे बड़ी जो नहर है उसको क्या बोलते हैं? इंदिरा गांधी नहर। ये किस नदी पर स्थित है? तो ये आपकी जहाँ पर ब्यास और सतलज मिलती हैं हरिके नामक स्थान पर, वहीं से भारत की एक सबसे बड़ी नहर निकाली गई जिसको बोलते हैं इंदिरा गांधी नहर। आपको याद रखना है। तो इस तरह से बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों को हमने इस सीरीज में डिस्कस किया आज के टॉपिक में, और उम्मीद करते हैं आपको हमारे टॉपिक या प्रश्न बहुत ही पसंद आए होंगे। हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। जय हिंद साथियों।